हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो देखिए, हम लोग ना चैप्टर नंबर एट जो है Geography का, यानी कि introduction to economics, इसकी स्टडी हम कर रहे हैं, जिसमें हमारा जो लेक्चर नंबर वन है वो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। तो लेक्चर नंबर वन में हमने क्या क्या देखा था, चलिए एक बार उसको समझ लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने आप लोगों को economics के बारे में समझाया था, यानी economics का जो इंट्रोडक्शन है ना वो हम लोगों ने लेक्चर नंबर वन में देखा था, है ना। वहीं पर हमने एडम स्मिथ के बारे में जाना था और economics और economy के बीच का डिफरेंस क्या होता है वो भी मैंने आपको बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया था, ठीक है। तो आई होप कि आपको लेक्चर नंबर वन अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। अब ये है हमारा कौन सा लेक्चर, लेक्चर नंबर टू। देखो मैं यहाँ पे लिखती हूँ, ये है आप लोगों का सेकेंड लेक्चर, जिसमें हम लोग क्या स्टडी करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम लोग पढ़ने वाले हैं टाइप्स ऑफ economy, ठीक है। economy के जो अलग-अलग टाइप्स हैं उनको हम लोग यहाँ पे पूरा अच्छे तरीके से स्टडी करने वाले हैं, ठीक है। देखिएगा आपको सब कुछ समझ में आएगा। और यहाँ से पढ़ने के बाद जब आप लोग अपनी टेक्स्ट बुक खोलोगे ना तो उसमें जो भी बातें लिखी गई हैं सब कुछ आपको समझ में आएंगे, ठीक है। और लास्ट में ना कुछ मैं आप लोगों को क्वेश्चंस भी दूंगी जिनके आंसर आप मुझे खुद ही बताओगे, ओके। तो चलिए देरी नहीं करेंगे, शुरू करते हैं। यहाँ पर हम लोग टाइप्स ऑफ economy, ठीक है। तो कितने टाइप्स के economy हम लोगों को यहाँ पे स्टडी करने हैं, तो तीन। पहला होता है आप लोगों का कैपिटलिस्टिक economy, दूसरा होता है सोशलिस्टिक economy और तीसरा आपका होता है कौन सा economy, तो मिक्स्ड economy, ठीक है। तो चलो एक एक के बारे में हम लोग समझते हैं। तो सबसे पहला क्या था, कैपिटलिस्टिक economy. चलो मैं यहाँ पे लिखती हूँ, बस आप लोग को कुछ नहीं करना, देखते जाओ इधर, ठीक है, अभी कहीं मत देखना। कैपिटलिस्टिक economy. अब इसमें क्या होता है, तो जो भी आपके मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है ना, यानी कि जो भी आपके फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है उनके ऊपर किसका कंट्रोल होता है, तो इस economy में यानी कि कैपिटलिस्टिक economy में मीन्स ऑफ प्रोडक्शन के ऊपर किसका कंट्रोल होता है, तो जो प्राइवेट सेक्टर होते हैं ना उनका कंट्रोल होता है, ठीक है। अब यहाँ पर मतलब कई सारे बच्चों को पता होगा कि प्राइवेट सेक्टर क्या होते हैं, लेकिन जिनको नहीं पता है वो यहाँ पे देख लीजिएगा। प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर ये दोनों होते क्या हैं, नाम सुना होगा आप लोगों ने, नहीं सुना है तो आज सुन लीजिए। प्राइवेट सेक्टर और दूसरा हो गया पब्लिक सेक्टर, ठीक है। तो क्या होता है दोनों के बीच का डिफरेंस, प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर। तो देखिए आप लोगों से एक सवाल पूछना चाहूंगी, मुझे एक बात बताइएगा, हमारे देश में जो रेल है ना ये किसके हाथों में है, यानी इसको कौन कंट्रोल करता है? यस एवरीवन, किस इसको कौन कंट्रोल करता है, तो जो गवर्नमेंट है ना वो कंट्रोल करती है, ठीक है। तो रेल किस में आएगा, ये पब्लिक सेक्टर में आएगा। क्यों? क्योंकि ये किसके अंडर में है, तो ये गवर्नमेंट के अंडर में है, ठीक है। लेकिन अगर मैं वहीं इसकी बात करूँ, किसकी, जियो की, ठीक है, तो ये बताइए ये किस में आएगा, प्राइवेट सेक्टर में आएगा, क्योंकि इसमें ना मतलब ये गवर्नमेंट के अंदर में नहीं है, ठीक है, इसीलिए वो कहाँ पे आएगा, पब्लिक सेक्टर में आएगा। यानी कहने का मतलब क्या है कि जो भी आपके बिजनेस, जो भी कंपनीज किसके अंदर हो, आ, मतलब गवर्नमेंट के अंडरटेकिंग में हो, ठीक है, तो उनको हम लोग पब्लिक सेक्टर बोलते हैं। और जब प्राइवेट लोग क्या करते हैं, बिजनेस को मैनेज करते हैं, तो वो आपका क्या कहलाता है स्टूडेंट, प्राइवेट सेक्टर कहलाता है, ठीक है।
I hope आप लोग को ये बात क्लियर हो गई होगी। तो चलिए यहाँ पे हम लोग अभी कैपिटलिस्टिक economy के बारे में समझ रहे थे ना, तो इसमें आप लोग को एक बात समझनी है। क्या समझनी है, देखिए ओनरशिप लिख लो, फिर आपको एक्सप्लेन करती हूँ, ठीक है। Ownership and management, ownership and management, management of means of production, means of production, यानी कि जो भी आपके मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है ना, उसको ओन और मैनेज कौन करता है, तो जो भी प्राइवेट सेक्टर है ना, यानी निजी क्षेत्र, वो मैनेज करते हैं। यहाँ पे लिखेंगे हम लोग प्राइवेट सेक्टर, यानी इसमें किसके हाथों में होता है मैनेजमेंट, तो प्राइवेट लोगों के हाथों में होता है। कौन से टाइप के economy में, तो कैपिटलिस्टिक economy में, ठीक है, याद रहेगा ना आप लोगों को। और यहाँ पर ना अगर मैं बात करूँ, देखिए प्राइवेट सेक्टर मतलब क्या, निजी क्षेत्र मैंने आपको बताया, यानी जो भी प्राइवेट मतलब बिजनेस है वो किनके हाथों में होंगे, प्राइवेट लोगों के हाथों में होंगे, ठीक है। तो उनके ऊपर खुद का मतलब वो खुद से ही डिसीजन ले सकते हैं ना, तो जिसमें ज़्यादा प्रॉफिट होगा वो उसी चीज़ को प्रोड्यूस करेंगे, है ना। तो यहाँ पर देखिएगा मेन एम जो है, दूसरा पॉइंट यहाँ पे देख लीजिएगा, इस वाले economy में मेन एम क्या होता है, मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न करना, ठीक है, क्योंकि जिसमें ज़्यादा प्रॉफिट होगा उसी चीज़ को वो लोग क्या करेंगे, प्रोड्यूस करेंगे, बराबर। तो इसका मेन एम क्या हो जाता है, मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न करना, ओके। चलो यहाँ पे एक और बात हम लोग करते हैं, देखो जैसे जो भी आपके economy मतलब है ना, उनके कुछ ना कुछ डिसएडवांटेज भी है, तो इसका भी एक डिसएडवांटेज है। तो इसका डिसएडवांटेज क्या है, तो देखिएगा इसमें क्या होता है ना, जो अमीर लोग हैं वो और अमीर बनते जाते हैं और जो गरीब लोग हैं वो नीचे ही रहते जाते हैं, क्योंकि जो भी बिजनेसमैन लोग हैं वो क्या करेंगे, वो उसी चीज़ को प्रोड्यूस करेंगे जिसमें ज़्यादा प्रॉफिट हो, ठीक है, और वही सामान मतलब क्या होगा, बेचा जाएगा, ठीक है। तो जो बिजनेसमैन लोग हैं वो आगे बढ़ते जाएँगे ना, यानी अमीर लोग और अमीर होते जाएँगे और जो गरीब है वो नीचे ही रह जाएँगे। तो ये इसका डिसएडवांटेज भी है। और इसके एग्जाम्पल्स देख लेते हैं कि कहाँ कहाँ पर ये वाली economy है। तो देखिएगा नाम आप लोग याद करके रख सकते हो, पहला देश है यूएसए, दूसरा आ जाएगा जापान, ठीक है, और तीसरा क्या आ जाएगा स्टूडेंट, जर्मनी आ जाएगा, ठीक है। तो ये तीन पॉइंट्स ही आप लोगों को ये कैपिटलिस्टिक economy में याद रखने हैं। पहला क्या याद रखोगे कि ownership and management of means of production is in the hands of, ये किनके हाथों में होता है, तो जो प्राइवेट सेक्टर है उनके हाथों में होता है, ठीक है। और इसमें मेन एम क्या होता है, मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न करना, है ना। जो भी बिजनेसमैन लोग हैं वो बिजनेस क्यों करते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाने के लिए, है ना। इसमें देखो गवर्नमेंट का कुछ भी कंट्रोल नहीं है, तो वो अपने हिसाब से मतलब जो भी उनको मन करेगा वो बनाएँगे और उसको बेचेंगे, ठीक है। तो इसमें मैक्सिमम प्रॉफिट हो गया। और यहाँ पे एग्जाम्पल कौन-कौन से हैं, कौन-कौन से देशों में ये वाली economy है, तो यूएसए, जापान और जर्मनी, ठीक है, याद रहेगा आप लोगों को। तो ये कैपिटलिस्टिक economy यहीं पे फिनिश्ड होता है। अब मैं बात करूँगी दूसरे टाइप की economy की। देखिए इसके ऑपोजिशन में एक और economy आया, क्योंकि इसमें डिसएडवांटेज भी था ना, अमीर लोग और अमीर होते जा रहे थे, गरीब और गरीब होते जा रहे थे, ठीक है। तो अभी इसके अपोजिशन में दूसरा economy आया जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, सोशलिस्टिक economy कहते हैं, ठीक है, सोशलिस्टिक economy, economy. अब इसमें क्या होता है स्टूडेंट, चलो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, ownership and management, ownership and management of means of production, ये किनके हाथों में होता है इसमें, तो जो पब्लिक सेक्टर है यानी कि गवर्नमेंट, ठीक है, पब्लिक सेक्टर यानी कि वो गवर्नमेंट के हाथों में होता है, ठीक है। इस टाइप की economy में क्या होगा, सब कुछ किसके हाथों में होगा, तो सरकार के हाथों में होगा, मतलब सरकार जो चाहेगी वो प्रोड्यूस करेगी और उसको ही सब लोग क्या करेंगे, खरीदेंगे, ओके। तो ये हो गया आप लोगों का सोशलिस्टिक economy. देखो सोशलिस्टिक economy में जो मेन एम है ना स्टूडेंट, वो क्या होता है, तो समझिएगा इसको ध्यान से। इसमें मेन एम होता है लोगों की भलाई करना, यानी कि सामाजिक कार्य करना, ठीक है। देखो मैं यहाँ पे लिखती हूँ सोशल वेलफेयर, ओके, क्योंकि देखो गवर्नमेंट है तो गवर्नमेंट क्या चाहेगी, कोई भी सरकार जो है वो क्या चाहेगी कि हमारे देश, देश के सभी लोगों का विकास हो, है ना। तो वो इस, उस हिसाब से क्या करेंगे, जो भी आपके मतलब गुड्स हैं उनका प्रोडक्शन करेंगे, बराबर। तो इसका मेन एम क्या हो जाता है, सोशल वेलफेयर यानी कि सामाजिक कार्य करना, ठीक है। तो ये दूसरा पॉइंट भी आप लोग याद रखिएगा। अब यहाँ पे देखिए, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि हर एक economy का अपना अपना नुकसान भी है, डिसएडवांटेज भी है। तो अब इसका डिसएडवांटेज क्या है वो भी आप समझ लीजिए। देखिए इसमें क्या होता है ना, इसमें आपके पास ऑप्शंस जो है वो अवेलेबल नहीं होते। देखिए इसका जो लिमिटेशन है यानी कि जो नुकसान है, डिसएडवांटेज, ओके, ये क्या होता है समझिएगा, डिसएडवांटेज। इसका डिसएडवांटेज ये होता है कि आपके पास ना यहाँ पे ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है, यानी कि जो गवर्नमेंट ने बना दिया वही आपको खरीदना पड़ेगा, ओके। देखो इसमें क्या होता था, प्राइवेट लोग हैं तो वो मतलब कई सारी कंपनीज होंगी ना उसी चीज़ की, तो आपके पास वहाँ पे ऑप्शंस अवेलेबल है, ये नहीं पसंद आया तो आप दूसरा ले सकते हो, ठीक है, भले ही वो ज़्यादा दामों में मिलेगा लेकिन आप ले सकते हो। लेकिन इसमें क्या होता है, हर चीज़ को गवर्नमेंट ही मैनेज कर रही है, हर चीज़ को गवर्नमेंट ही कंट्रोल कर रही है, तो जो गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट ने बना दिया वही आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, उसी का यूज़ करना पड़ेगा, वही आप लोगों को लेना पड़ेगा, ठीक है। तो इसका ये नुकसान है कि यहाँ पे आपके पास ऑप्शन अवेलेबल नहीं होते हैं। कौन से टाइप की economy में, तो सोशलिस्टिक economy में, ठीक है। अब इसके एग्जाम्पल्स देख ले जरा, कौन कौन से देशों में ये टाइप का economy है। तो देखिएगा सबसे पहले आता है स्टूडेंट चाइना, और दूसरे नंबर पे आता है कौन सा देश आएगा? यस एवरीवन, रसिया आ जाएगा, ठीक है। रशिया और चाइना, यहाँ पर कौन सी economy है? तो सोशलिस्टिक economy, ठीक है। तो ये दो टाइप के economics, मतलब economy को हमने यहाँ पे स्टडी कर लिया। अब तीसरा टाइप क्या है? तो तीसरा टाइप है आप लोगों का मिक्स्ड economy. देखो इसमें भी नुकसान था कुछ ना कुछ, इसमें भी था। अब इन दोनों से अलग एक और economy को लाया गया जो हमारे इंडिया में मतलब वही वाली economy चलती है जिसका नाम क्या है? मिक्स्ड economy, ठीक है। इसमें क्या होता है समझिएगा। देखिए इसमें क्या होता था, प्राइवेट लोगों के हाथों में हाथों में सब कुछ मैनेजमेंट रहता था, इसमें गवर्नमेंट के हाथों में रहता था। लेकिन मिक्स्ड economy, देखो मिक्स से ही पता चल रहा है कि ये क्या होगा, दोनों का मिक्सचर होगा, यानी कि यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर भी होंगे और पब्लिक सेक्टर भी होंगे, यानी कुछ चीज़ें पब्लिक यानी गवर्नमेंट के हाथों में होंगी और कुछ चीज़ें प्राइवेट लोगों के हाथों में होंगी, ठीक है। तो चलिए उसको मतलब उसके भी बारे में हम यहाँ पे स्टडी कर लेते हैं। तो थर्ड पॉइंट आप लोग, थर्ड टाइप क्या हो जाएगा student, mixed economy, mixed economy, ठीक है। चलिए इसमें पहला पॉइंट हम क्या लिखेंगे कि ownership and management, ownership and management, management of means of production, means of production ये किसके हाथों में होता है? तो समझिएगा यहाँ पर बोथ यानी कि दोनों आएंगे। कौन कौन से आएंगे? तो प्राइवेट सेक्टर भी आ जाएंगे और पब्लिक सेक्टर भी आ जाएंगे। तो यहाँ पे मैं लिखने वाली हूँ प्राइवेट सेक्टर और दूसरा पब्लिक सेक्टर, यानी कि गवर्नमेंट के हाथों में भी कुछ चीज़ें होती हैं, ठीक है। कौन से टाइप की economy में? तो मिक्स्ड economy में। जैसे इंडिया का ही एग्जांपल ले लेते हैं। इंडिया में जो आपका रेल है ना स्टूडेंट, समझिएगा, रेल किसके हाथों में है? तो गवर्नमेंट के हाथों में, यानी कि रेल को कंट्रोल किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, ओके। वहीं प्राइवेट सेक्टर में बहुत सारी कंपनीज हैं जो प्राइवेट लोग चलाते हैं, है ना, तो वो आ जाएगा आप लोगों का प्राइवेट सेक्टर में, ओके। तो देखिए इसमें होता क्या है, जैसे इसमें मेन मोटिव क्या होता था, लोगों की भलाई करना। इसमें मेन मोटिव क्या होता था, प्रॉफिट अर्न करना। अब इसमें दोनों ही आ जाएगा, क्योंकि जो प्राइवेट लोग हैं वो क्या सोचेंगे कि उनको प्रॉफिट हो तो उस वो उस हिसाब से क्या करेंगे, गुड्स का प्रोडक्शन करेंगे, बराबर। और गवर्नमेंट क्या चाहेगी कि लोगों की भलाई हो। जैसे गवर्नमेंट की बहुत सारी स्कीम्स भी होती है ना, वो अपने हिसाब से क्या करते हैं, स्कीम्स निकालते हैं। जो भी गरीब लोग हैं, जो भी मतलब पॉवर्टी मतलब गरीब लोग हैं, उन लोगों को ऊपर उठाने के लिए गवर्नमेंट क्या करती है, बहुत सारे स्कीम्स लाती है, ठीक है। समझ में आया? तो ये टाइप की economy को हम लोग क्या कहते हैं स्टूडेंट, मिक्स्ड economy कहते हैं। तो I hope आप लोग को ये बात क्लियर हो गई होगी। अब यहाँ पे हम लास्ट में क्या देखने वाले हैं, इसके एग्जाम्पल्स हम लोग देख लेते हैं कि कहाँ कहाँ पर ये वाली economy हमें देखने के लिए मिलती है। तो सबसे पहला तो इंडिया ही हो जाएगा, हमारा प्यारा भारत, है ना। यहाँ पर गवर्नमेंट के हाथों में भी कुछ कंट्रोल होता है और कुछ के ऊपर प्राइवेट सेक्टर का भी कंट्रोल होता है, ठीक है। तो हमारे इंडिया में ये टाइप की economy देखने को मिलती है। और कहाँ पर मिलता है स्टूडेंट? तो यूके, यूके का नाम आप लोगों ने सुना होगा। और कहाँ पर मिलता है? ये वाली economy कहाँ पे है? तो स्वीडन में है। ओके, याद रहेगा ना आप लोगों को। तो ये तीन टाइप्स की economy को हमने अच्छे तरीके से यहाँ पे स्टडी कर लिया है। चलो एक बार आप लोगों को रिवाइज करवाती हूँ, अब मेरी बातों को आप लोग ध्यान से बस सुनते जाइएगा, ठीक है। देखिए सबसे पहला economy हमने क्या देखा, कैपिटलिस्टिक economy. इसमें क्या होता है कि जो आपके फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है, control on factor of production, वो किसके हाथों में होता है? तो जो प्राइवेट सेक्टर है उनके हाथों में होता है, ठीक है। तो अगर आपके एग्जाम में आए ये लिखने के लिए कि कैपिटलिस्टिक economy को आप डिफाइन करो तो क्या बोलोगे? ये जो मैंने लिखा है ना, ये आप बोल सकते हो ownership and management of means of production is in the hands of private sector, या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हो control on factor of production is in the hands of private sector, ठीक है। और इसमें मेन एम क्या होता है, मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न करना, है ना। इसमें प्राइवेट लोग हैं तो वो अपने हिसाब से डिसीजन ले सकते हैं, उनको जो मन करेगा वो बनाएँगे और उसको बेचेंगे, ठीक है। और इसका डिसएडवांटेज क्या है कि इसमें जो अमीर लोग हैं वो और अमीर होते जाते हैं और जो नीचे वाला हिस्सा है वो नीचे ही रहता जाता है, यानी कि जो गरीब है वो उसी मतलब वहीं पे रहते जाते हैं, ठीक है। इसके एग्जाम्पल क्या क्या है, तो यूएसए हो गया, जापान हो गया और जर्मनी हो गया। ये तीन देश आप लोगों को याद रखने हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग हम लोगों ने अगला economy कौन सा देखा, देखिए इसी के ऑपोजिशन में ये वाली economy आई थी, सोशलिस्टिक economy, ठीक है। इसमें क्या होता है, ownership and management of means of production is in the hands of public sector, यानी कि गवर्नमेंट के अंडर में सब कुछ होता है, सारा कंट्रोल, मतलब ये वाले economy में सब कुछ कौन कंट्रोल करता है, तो जो हमारी गवर्नमेंट है ना वो उसको कंट्रोल करती है, ठीक है। इसमें मेन एम क्या होता है, तो सोशल वेलफेयर। देखो नाम से ही आप लोगों को समझना चाहिए, सोशल, सोशलिस्टिक मतलब क्या होता है, सामाजिक, है ना। तो समाज का कल्याण करना इसमें मेन एम होता है, ठीक है। इसमें पैसा कमाना मेन एम नहीं होता है, बल्कि लोगों की भलाई करना। ओके, जो भी मतलब बैलेंस होना चाहिए ना, कि जो मतलब जो नीचे वाले हिस्से हैं वो भी तो ऊपर आने चाहिए, ठीक है। तो इसमें आपका आ जाएगा सोशल वेलफेयर। और इसका डिसएडवांटेज मैंने आप लोगों को बताया कि यहाँ पे आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है, जो गवर्नमेंट ने बना दिया वही आप लोगों को लेना पड़ेगा, ठीक है। और इसके एग्जाम्पल्स कौन-कौन से देश मैंने आप लोगों को बचाए बताए, ये तो बस दो ही है, याद हो जाएगा, चाइना और रशिया, ठीक है। फिर यहाँ पे हमने लास्ट में कौन सी economy देखी थी स्टूडेंट, मिक्स्ड economy, जो हमारे भारत की है। इसमें क्या होता है कि ownership and management of means of production is in the hands of public sector as well as private sector, यानी दोनों के हाथों में होता है ना। प्राइवेट सेक्टर भी यहाँ पर काम करती है और जो गवर्नमेंट है, मतलब कुछ चीज़ें हैं जो गवर्नमेंट के हाथों में होती है और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो प्राइवेट लोगों के हाथों में होती है, ठीक है। यहाँ पे ना आप लोग एक और पॉइंट लिख, मतलब लिख करके रख सकते हो। इसमें क्या होता है ना, बैलेंस होता है दोनों में, ठीक है। बैलेंस बिटवीन, यहाँ पे बैलेंस होता है किसके किसके बीच में, तो प्राइवेट एंड पब्लिक सेक्टर।
ठीक है, ये पॉइंट भी आप लोग लिख करके रख सकते हो, बराबर। और इसके एग्जाम्पल्स की अगर मैं बात करूँ तो क्या कहाँ कहाँ पर ये वाली economy चलती है, तो इंडिया में, यूके में और स्वीडन में। ओके, तो I hope कि आप लोगों को ये टाइप्स ऑफ economy clear हो गया होगा। तो अभी आप लोग एक काम कीजिएगा, सुनिए, आप लोगों के अच्छे के लिए बता रही हूँ, जो भी मैं आपको यहाँ पे लिख करके देती हूँ ना स्टूडेंट, आप क्या कर सकते हो, आप लोग चाहो तो उसको अपनी नोटबुक में लिख सकते हो। देखो चाहो तो लिख सकते हो, है ना, क्योंकि बाद में जब भी आपका एग्जाम का टाइम आएगा ना तो आप फटाफट से इसी को अच्छे तरीके से रिवाइज कर लोगे ना, एक बार देख लोगे ऊपर ऊपर से, तो फिर आप एग्जाम में ना क्वेश्चन के आंसर्स लिख पाओगे। ठीक है, तो अगर आप चाहो तो जो भी मैं आपको यहाँ पे लिखा करके दे रही हूँ उसको आप शॉर्ट में मतलब अपने नोटबुक में लिख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आप देख लीजिए इसको, फिर उसके बाद इसी से रिलेटेड ना कुछ क्वेश्चंस मैं आप लोगों से पूछती हूँ और देखिएगा आंसर आप खुद दोगे। ठीक है, चलिए देख लीजिए इसको। चलिए बच्चों कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। तो जो भी मैंने आप लोगों को पीछे पढ़ाया उसी से रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चंस मैंने दिए हैं। ठीक है, तो देखते हैं कि कितने लोग इसका आंसर दे पाते हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला सवाल क्या है कि in capitalistic economy ownership and management of means of production is in the hands of. मुझे बताइएगा कि कैपिटलिस्टिक economy में ओनरशिप और जो मैनेजमेंट होता है मीन्स ऑफ प्रोडक्शन के ऊपर, वो किनके हाथों में होता है? प्राइवेट सेक्टर के हाथों में होता है या फिर पब्लिक सेक्टर के हाथों में होता है? तो आपको क्या करना है स्टूडेंट, आप ना इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ठीक है, आप ऐसे डालना क्वेश्चन नंबर वन, और क्वेश्चन नंबर वन का आंसर अगर आपको ए लगता है तो ए लिखिएगा इस तरीके से, और अगर आपको बी लगता है तो आप यहाँ पे बी लिख सकते हो। देखो बहुत ही आसान क्वेश्चन मैंने आप लोगों से पूछा है, जिन्होंने भी बस मेरी बातों को सुना होगा, ओनली सुना होगा, ठीक है, वो भी इस सवाल का आंसर बता सकते हैं। कैपिटलिस्टिक economy में ओनरशिप और जो मैनेजमेंट है मीन्स ऑफ प्रोडक्शन के ऊपर, वो किनके हाथों में होता है? अभी अभी तो पीछे बताया था ना। चलिए मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर आंसर बताइएगा। ओके, अब यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं, ये भी सिंपल है। देखो मैंने क्या लिखा है कि Germany, USA, Japan have adopted, मतलब ये जो तीनों देश हैं ना, मतलब ये जो तीनों देश हैं इन्होंने कौन से economy को अडॉप्ट किया है, कैपिटलिस्टिक economy या फिर सोशलिस्टिक economy? तो बताइए कैपिटलिस्टिक, कैपिटलिस्टिक economy के मैंने आप लोगों को एग्जाम्पल्स दिए थे ना, याद करो, और सोशलिस्टिक economy के भी मैंने आप लोगों को एग्जाम्पल दिए थे। ठीक है, तो आपको जो भी आंसर ठीक लगता है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हो। अगर आपको ऑप्शन ए सही लगता है तो ए लिखो, बी सही लगता है तो बी लिखो। ठीक है, मैंने यहाँ पे आंसर नहीं लिखा है, बस आपको बता रही हूँ इस तरीके से आंसर लिखना है। ओके, फिर यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा, बताइए यहाँ पर क्या आएगा। क्या लिखा हुआ है कि dash is the coexistence of private and public sectors, यानी कौन सी economy है जिसमें प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर दोनों साथ में मिलकर के काम करते हैं। को एग्जिस्टेंट मतलब को एग्जिस्टेंस होता है कौन सी economy में, जल्दी से सोचिए। देखिए ऑप्शंस भी हैं आपके पास, बिना ऑप्शन के मैंने क्वेश्चन नहीं दिया है।
ऑप्शंस भी दिए हैं, बताइए सोशलिस्टिक economy है या फिर मिक्स्ड economy है। तो इसमें से आपको जो भी आंसर ठीक लगता है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता बता सकते हो। ऐसे आप लिखिएगा क्वेश्चन नंबर थ्री और यहाँ पे आप ए या फिर बी लिख सकते हो, ठीक है। तो ये तीनों क्वेश्चंस के आंसर आप लोगों को खुद से ही देने हैं कमेंट सेक्शन में, ओके। और एक और बात बता दूं, देखिए टेलीग्राम चैनल से आप लोग नहीं जुड़े हैं तो आप लोग जुड़ जाइएगा, क्योंकि वहाँ पर ना मैं एक काम करूँगी, जो भी चीज़ें मैं आप लोगों को यहाँ पे बोर्ड पे सिखा रही हूँ ना लिख करके, तो उसकी पीडीएफ फाइल बना करके मैं टेलीग्राम चैनल में अपलोड कर दूंगी, तो वहाँ से जा करके आप लोग उसको डाउनलोड कर सकते हो और उसको पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये इसका फ़ायदा है। और जो मैथमेटिक्स के भी आपके जो भी प्रैक्टिस सेट्स हैं ना, उनकी भी पीडीएफ फाइल वहाँ पे अवेलेबल होती है, तो इसीलिए सभी लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। बाकी कुछ भी डाउट है, कुछ भी आप बताना चाहते हैं तो कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। अभी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जो आगे का ये introduction to economics का जो भी आगे वाला पार्ट है उसको हम लोग स्टडी करेंगे, और नेक्स्ट लेक्चर में आपका ये जो चैप्टर नंबर एट है ये हो जाएगा कंप्लीट, ओके। तो चलिए सब लोग अपना ध्यान रखिए और पढ़ाई करते रहिए। चलो बाय एवरीवन।